शेत्र फल के आधार पर भारत देश दुनिया का सातवास सबसे बड़ा देश है। यहां देश के एक शहर से दूसरे शहर जाने में कई दिन लग जाते हैं। लेगिन क्या आपको पता है, दुनिया में एक ऐसा भी देश है जिसका एरिया एक बास्किट बॉल के मैदान जितना है। यह बात जानकर हर कोई हैरान हो जाता है। और इतनी छोटी से जगा में कोई देश कैसे हो सकता है, यह भी सोचने लगता है। पर आज हम आपको इस देश से जुड़े कुछ रोचक तथे बताने जा रहे हैं। पारा को रॉय बिट्स नाम के एक शक्स ने खुद को सीलेंट का प्रिंस घोशत कर दिया। रॉय बिट्स की मौद के बाद इस पर इसके बेटे माइकल का शासन है। आपको जानकर हैरानी होगी कि रॉय बिट्स ने सीलेंट के लिए डाक टिकेट, पासपोर्ट और करेंसी भी निकाली थी। करेंसी पर रॉय बिट्स की पतनी जॉन बिट्स की तस्वीर है। इस देश का अपना एक जंडा भी है जिसका रंग लाल, सफेद और काला है। इस छोटे से देश की एकॉनमी पूरी तरह से डोनेशन पर निरभर करती है। हलाकि अब जैसे जैसे लोगों को इस देश के बारे में जानकारी मिल रही है, लोग यहाँ परेटन के लिए भी पहुँचते हैं। सी लैंड का शेत्रफल बहुत कम है, ऐसे में जब पहली बार इंटरनेट की जरिये लोगों को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने खुब डोनेशन दिया। इससे यहाँ रहने वाले लोगों को आर्थिक मदद मिली। सी लैंड का सरफेस एरिया 6000 वर्ग फुट तक फैला है। यह देश इतना छोटा है कि आप गूगल मैप से भी इसके तलाश नहीं कर सकते। माना जाता है कि इस जगह को ब्रिटिन द्वारा दूसरे विश्वयूत के दोरान अंटी एरक्राफ्ट डिफेंसिव गन प्लाटफॉर्म के रूप में बनाया गया था। 2011 के आकडों के अनुसार सी लैंड की जनसंख्या सिर्फ 27 लोगों की थी। सी लैंड को अंतर आश्ट्रे स्तर पर अभी तक मानिता नहीं मिली है इस कारण से दुनिया का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी ही है जिसका शेत्र फल 0.44 वर्ग किलोमीटर है और साथ यहां की जनसंख्या 800 है वैसे एक और ऐसा देश है जिसको काफी छोटा माना जाता ह या फिर कहा जाए कि दुनिया का सबसे छोटा देश माना जाता है हाला कि अभी यह आधिकारिक तौर पर नहीं है इस देश का नाम मोलुशिया है जो की अमेरिका की प्रांत निवाजा के पास थित है खास बात यह है कि इस देश के कुल जनसंख्या महस 33 लोगों की है और इ उसकी भी देश की संख्या इतनी नहीं है हाला कि अभी यह आधिकारिक तौर पर दुनिया के सबसे छोटे देशों में नहीं शामिल है इसी लिए इस बात की पुष्टी नहीं है लेकिन इसके बावजूत यह काफी रोचक है खैर आज के लिए बस इतना ही इसी तनह के और इंट्रेस्टिंग वीडियोस के लिए आप देखते रहिए अमारुजाला